Audio Jungle. Audio Jungle.
तो आज मैं आपको बहुत ही टेस्टी और healthy world famous Afghani chicken बनाने की एकदम इजी रेसिपी बताने वाला हूँ। इस तरीके से आप Afghani chicken बनाएंगे, खाने में टेस्टी तो बनेगा बनेगा। आज के बाद आप इसको ईजिली घर पर भी बना पाएंगे, क्योंकि बहुत ही आसान तरीका आपको बताने वाला हूँ। तो अगर आप सीखना चाहते हैं तो वीडियो को आपने बिना स्किप के लास्ट तक जरूर देखना है। यहाँ पर मैंने एक के जी चिकन लिया है, विद बोन चिकन का यूज़ कर रहा हूँ और अच्छी तरह से देखिए चिकन को मैंने धो लिया है। ये जो बड़े पीसीज होते हैं इसमें आपने दो से तीन दिन कट लगा लेने हैं, क्योंकि हम चिकन को ना ग्रिल करेंगे, वैसे इसको रोस्ट किया जाता है। रोस्ट करने के बाद इसको ग्रेवी में डाला जाता है। तो देखिए ये थाई पीस है, इसमें भी आपने दो से तीन कट लगा लेने हैं। सारे पीसेस में इसी तरह से कट लगा लीजिए। इसके बाद इसको मैरिनेट करेंगे। मैरिनेट करने के लिए आपको थोड़ा सा ब्राउन प्याज चाहिए होगा। इसके साथ में आपको थोड़े से काजू चाहिए होंगे। काजू को आपने आधा घंटा पहले गर्म पानी में भिगो के रख देना है, अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाते हैं। सॉफ्ट होने के बाद इनको पीसने में टाइम नहीं लगता है। साथ में देखिए काजू भी डाल दिए मैंने। इसके साथ में पाँच से छः आपने हरी मिर्च डालनी है इसके अंदर, और आठ से दस आपने लहसुन की कलियाँ डालनी है, और थोड़ा सा आपने इसमें लंबा लंबा कटा हुआ अदरक ऐड करना है, और इसके साथ में आपने इसमें दही ऐड करना है। तो दो से तीन बड़े चम्मच आप इसमें दही ऐड कर दीजिए, और दही आपकी ज़्यादा खट्टी नहीं होनी चाहिए। इसके बाद आपने इन सारे इंग्रेडिएंट्स को पीस लेना है, एकदम फाइन पेस्ट बना लेना है। देखिए इस तरह से। इसके साथ में आपने थोड़ा सा इसमें हरा धनिया भी ऐड करना है, और हरे धनिया को भी आपने इसी तरह से इन सब के साथ पीस लेना है। तो ये हमारा देखिए मैरिनेशन का जो मिक्सचर है वो तैयार हो चुका है। इसी से हम ग्रेवी भी तैयार करेंगे। तो सबसे पहले आपने क्या करना है, चिकन के अंदर नमक ऐड करना है। तो लगभग एक छोटा चम्मच आप इसमें नमक ऐड कर दीजिए। इसके साथ में आपने इसमें वाइट पेपर पाउडर डालना है आधा छोटा चम्मच, और साथ में आपने इसमें दही डालना है। तो एक बड़ा चम्मच दही हम इसमें ऐड कर देंगे, और इसके साथ में जो हमने पेस्ट बना के रखा था वो भी इसके अंदर ऐड कर देते हैं। तो ये जो मिक्सचर बनाया ना, ये मेन मैरिनेशन होती है इस चिकन की। साथ में आपने इसमें थोड़ा सा प्रोसेस्ड चीज़ डालना है, और इसके साथ में हम थोड़ा सा इसमें क्रीम ऐड करेंगे। तो क्रीम कितनी डालनी है, दो से तीन बड़े चम्मच आप इसमें क्रीम ऐड कर दीजिए, और थोड़ा सा हम इसमें केसर ऐड करेंगे। अगर आपके पास बाई चांस केसर ना हो तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। साथ में इसमें आपने थोड़ी सी रोज़ की कसूरी मेथी ऐड करनी है, और इसके साथ में आपने इसमें थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर भी डाल देना है। गरम मसाला पाउडर का यूज़ आपने कम करना है, पहले ज़्यादा गरम मसाला पाउडर नहीं डालना है, नहीं तो जब हम चिकन की ग्रेवी को पकाते हैं ना तो उसमें केवल कड़वा टेस्ट आने के चांस ही रहते हैं। अच्छी तरह से चिकन को मिक्स कर लेते हैं मिर्च मसालों और दही के साथ में, और ये देखिए अच्छे से मिक्स करने के ऊपर से कवर कीजिए। कम से कम आधा घंटा, ज़्यादा से ज़्यादा आप इसको ओवरनाइट तक इसी मैरिनेशन के अंदर छोड़ सकते हैं। जितनी ज़्यादा देर आप चिकन को मैरिनेशन के अंदर रखेंगे उतना ही सॉफ्ट और जूसी चिकन बन के तैयार होगा। तो यहाँ पर मैंने आधे घंटे के लिए चिकन को फ्रिज में रख दिया था।
अब इसके बाद हम इसको ग्रिल करेंगे। यहाँ मैंने ग्रिलर पैन लिया है, उसके ऊपर सबसे पहले बटर डालेंगे। तो एक से डेढ़ बड़ा चम्मच आपने इसके ऊपर बटर डालना है। जैसे आपका पैन थोड़ा सा गर्म हो जाए, आपने इसके ऊपर चिकन रख देना है। और एक बात, अगर आपके पास ग्रिलर पैन ना हो, आप इसको कढ़ाई के अंदर भी पका सकते हैं या तंदूर में रोस्ट कर सकते हैं। तो ये देखिए, सारा चिकन यहाँ पे मैंने ग्रिल करने के लिए रख दिया है और चिकन को मैंने पहले प्लेट में निकाल लिया था ताकि हमारी जो मैरिनेशन है वो वेस्ट ना हो। तो ये देखिए, ये वो मैरिनेशन बची है, इसकी हम ग्रेवी बना के तैयार करेंगे। तो चिकन को आपने मीडियम फ्लेम में आराम से पकने देना है। कम से कम आपने चिकन को 10 से 12 मिनट तक ग्रिल करना है। 10 से 12 मिनट में आपका जो चिकन है लगभग 60 से 70 परसेंट तक कुक हो जाएगा। और ये देखिए, लगभग चार से पाँच मिनट के बाद आपने इसको पलटी कर देना है। तो इसी तरह से आपने चिकन को पलटी करना है दो से तीन बार में। एक बार में देखिए ऊपर से पक चुका है ना, दूसरी साइड से इसको आराम से पकने देते हैं, तब तक ग्रेवी तैयार करेंगे। यहाँ पर मैंने दो बड़े चम्मच ऑयल ऐड किया कढ़ाई के अंदर, साथ में थोड़ा सा बटर डालेंगे और इसके साथ में आपने थोड़े से खड़े मसाले ऐड करने हैं। दो से तीन तेज़ पत्ता ऐड कर दीजिए, पाँच से छः आपने इसमें छोटी इलायची डालनी है। बस इतने मसाले काफ़ी हैं, बाकी गर्म मसाला का यूज़ तो हमने किया ही है ग्रेवी के अंदर। एक छोटा चम्मच आप इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर दीजिए। गैस की फ्लेम आपने मीडियम रखनी है। मीडियम फ्लेम में आपने अदरक लहसुन के पेस्ट को अच्छी तरह से पका लेना है यहाँ पे, ताकि पेस्ट का कच्चा टेस्ट है वो ख़त्म हो जाए। फिर हम इसके अंदर मैरिनेशन ऐड कर देंगे और कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है आपको, आपने डायरेक्टली यहाँ पे मैरिनेशन ही ऐड करनी है। इसी से काफ़ी ग्रेवी बन के तैयार हो जाएगी, आप देखते जाइए। और इसके बाद आपने गैस की फ्लेम मीडियम टू हाई रखनी है। मीडियम टू हाई फ्लेम में आपने इस मैरिनेशन को पकाना शुरू कर देना है और कंटिन्यू आपने पलटा चलाना है यहाँ पे, क्योंकि इस मैरिनेशन के अंदर हमने काजू और चीज़ का यूज़ किया है, वो कढ़ाई के नीचे चिपकते हैं। तो जब तक प्रॉपर यहाँ पे उबलना शुरू नहीं हो जाएगी ना ग्रेवी, तब तक आप कंटिन्यू पलटा चलाते रहिए। ये देखिए ग्रेवी में बबल्स आना शुरू हो चुके हैं, ऊपर से कवर कर दीजिए, पाँच मिनट तक पकने दीजिए। और इधर हमारा जो चिकन है देखिए अच्छी तरह से ग्रिल हो चुका है, दोनों साइड में अच्छा कलर आ चुका है और चिकन हमारा साठ से सत्तर परसेंट तक पक चुका है। बाकी कुकिंग जो ग्रेवी के साथ की जाएगी। ये देखिए आप देख सकते हैं चिकन जो बहुत ही बढ़िया तरीके से पक चुका है। अगर आप चिकन को ग्रिल करके खाना चाहते हैं तो इसको चार से पाँच मिनट तक ग्रिलर के ऊपर पकने दीजिए, आप इसको ऐसे भी खा सकते हैं। देखिए अंदर से चिकन थोड़ा सा कच्चा लग रहा है ना, तो इसको आप पाँच से छः मिनट तक ग्रेवी में पकाएंगे तो अच्छी तरह से पक जाएगा। और ये देखिए ग्रेवी ने पकने के बाद अच्छी तरह से यहाँ पे ऑयल छोड़ दिया है। तो इसी तरह से आपने ग्रेवी को पकाना है। जब तक ग्रेवी अच्छे से ऑयल नहीं छोड़ेगी ना पकने के बाद, तब तक अच्छा टेस्ट नहीं आएगा ग्रेवी के अंदर। और इसके बाद आपने इसमें पानी ऐड करना है, क्योंकि ग्रेवी जो है बहुत ज़्यादा थिक है। जब हम इसमें चिकन डालेंगे तो चिकन को ग्रेवी ना पकने नहीं देगी। अगर पतली ग्रेवी रहेगी चिकन इसके अंदर अच्छी तरह से पकेगा और ग्रेवी का जो टेस्ट है ना वो भी चिकन के प्रॉपर अंदर तक जाएगा। थोड़ा सा पानी इसमें और ऐड किया है और इसके बाद आपने क्या करना है, इसके अंदर जो ग्रिल किया हुआ चिकन है वो भी ऐड कर देना है। तो सारे का सारा चिकन इसके अंदर आराम से आ जाएगा, जितनी हमारी जो ग्रेवी बन के तैयार हुई है। अब ज़्यादातर लोग क्या करते हैं, Afghani chicken बनाने के लिए ना कच्चे प्याज का पेस्ट यूज़ करते हैं। तो आपने कच्चे प्याज का पेस्ट यूज़ नहीं करना है, उससे बहुत ही बेकार सा टेस्ट आता है। आप इसमें ब्राउन प्याज से ग्रेवी बना के देखिए, बहुत ही बेहतरीन टेस्ट आएगा।
और ये देखिए चिकन को अच्छी तरह से मैंने ग्रेवी के साथ यहाँ पे मिक्स कर लिया है। मिक्स करने का ऊपर से कवर कीजिए। कवर करने के बाद आपने चिकन को तब तक पकाना है जब तक चिकन अंदर तक अच्छी तरह से कुक ना हो जाए। तो यहाँ पे मैंने चिकन को मीडियम फ्लेम में आठ से दस मिनट तक पकाया है और चिकन जो हमारा अच्छी तरह से अंदर तक पक चुका है। मैंने एक पीस चेक करके देख लिया था। तो आपने भी इसी तरह से चिकन को आठ से दस मिनट तक पकाना है, तभी चिकन अच्छी तरह से पकेगा। और थोड़ा सा आपने लास्ट में इसमें थोड़ी सी कुटी काली मिर्च ऐड करनी है ऊपर से, और थोड़ी सी हम इसमें रोस्ट की कसूरी मेथी ऐड करेंगे। थोड़ी सी कसूरी मेथी मैंने पहले भी डाली थी, बिल्कुल थोड़ा सा आपने लास्ट में गर्म मसाला पाउडर भी ऐड करना है। और दो से तीन ड्रॉप आप इसमें केवड़ा वाटर डाल दीजिए और दो चम्मच आप इसमें छोटे वाले क्रीम के ऐड कर दीजिए। क्रीम हमने ऑलरेडी पहले भी चिकन के अंदर मैरिनेशन में डाली थी। अच्छी तरह से आपने इनको मिक्स कर लेना है। अभी हम इसमें ना स्मोकी फ्लेवर भी लाएंगे, तो इसके अंदर आपने स्मोकी फ्लेवर लाना हो तो यूज़ कर सकते हैं स्मोक का, नहीं लाना है तो आप इसको ऐसे ही खा सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने चिकन के अंदर एक कटोरी रखी है, उसके ऊपर आपने एक जला हुआ कोयला रखना है। दो आप इसमें लौंग डाल दीजिए और इसके साथ में आपने ऊपर से थोड़ा सा देसी घी या बटर डालना है, ऊपर से कवर कर दीजिए और लगभग तीस सेकंड तक आपने इसको स्मोक देना है। सिर्फ और सिर्फ तीस सेकंड, ज़्यादा देर स्मोक देंगे तो कड़वा टेस्ट आता है इस धुएँ से। तो ये देखिए तीस सेकंड हो चुके हैं, चलिए कवर हटा देते हैं और ये चिकन हमारा खाने के लिए तैयार हो चुका है। तो फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगा होगा लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा।